हेलो फ्रेंड वेल्कम बाक टो मैं चैनल शीप्स हेल्ट टिप्स आपका मेरी चैनल बहुत बहुत स्वागत है अगर आप चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करना बलकुल मत भूलें साथ ही साथ बल नोटिफिकेशन अन कर लें कि आपको नई वीडियो के अपडेट्स फॉरण मिल जाएं अगर आप चाते हैं कि आपकी डिलेवरी इदम नॉर्मल हो किसी भी तरह की कोई भी दिक्कत ना रिवरी में लिबर पेन भी नवमाहिन परीट्स अगाराद्स तरह काम, है तो टहलने से होता है कि यह सिशू पर दबाब परेगा तो उसे लिबर पेन स्टार्ट हो जाएँ और नर्मल डिलेवरी के चांसे बहुत जाधा बढ़ Sun यदि आपका शिशु नीचे नहीं आया है तो चहल कदमी करने से उसको बेतर अवस्ताग में आने में मदद मिरेगी और आपका लेबर पीन प्रसफ प्रकृतिक रूप से दम उठने लगेंगे हलका हलका आप लोग योगा करें योगा पोजेशिस हलकी हलकी दमístलाइट से करें और मेडिटेशन जरूर करें उससे बोड़ी काम रहीगी दिमाग काम रही है यदि आप ये सुझाव अपनाते हैं, दीरे दीरे चलते हैं, मेडिटेशन करते हैं, हलकालका योगा करते हैं, तो आपको नॉर्मल डिलिवरी होने में बहुत आसानी हो जाएगी, इस बात कभी साथी ध्यान रखें कि आपको बहुत जादा नहीं तकना है, हर चीज बहुत हलका हलका सा करना है, दीरे दीरे करना है, कि आपकी बोड़ी पे कोई भी चीज का प्रभाव न पड़ें, बहुत जादा ध्यान रखें, अच्छा खान पान, खाईए हरी सबजियां, प्रोटीन की चीज़ें जादा लिए, झाल टमा जादा खेंगे पान, जादा जादा देटना खाना, जादा टमाटेश और प्रभाव न अच्छा कर्या में अखें,